माफिया अतीक अहमद और उसके छोटे भाई अशरफ से धूमनगंज पुलिस ने पूछताछ शुरू कर दी है। 13 अप्रैल से 17 अप्रैल शाम पाँच बजे तक कस्टडी रिमांड मिलने के बाद दोनों को पुलिस लाइन लाया गया।
आगे नहीं जाएँगे सर। हम लोग बहुत बढ़िया सम्मान करते हैं सर।
पुलिस नैनी सेंट्रल जेल से अतीक और अशरफ को लेकर धूमनगंज थाने गई और पूछताछ होती रही।
आप इसके लिए निश्चिंत रहिए। हम जानते हैं सर। पुश करो पुश करो।
माफिया अतीक और उसके भाई अशरफ से पहले अलग अलग और फिर बाद में आमने सामने बैठाकर पूछताछ हुई। पुलिस द्वारा तैयार किए गए सवालों के सामने माफिया असहज और उग्र नजर आया। हर सवाल का जवाब देने से अतीक कतराता रहा और केवल हाँ हूं में जवाब देता रहा।